हाई फ्रेंड्स अगर आप हमारे वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारा चानल सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाएं 2019 में जा सकती है मोधी सरकार RSS के अंदरूनी सर्वे में चेतावनी RSS के फीडबैक और इंटर्नल सर्वे की मताबिक 2019 में मोधी की हालत बेहत खस्ता होने वाली है हो सकता है वो चुनाव हार भी जाएं संग ने भार्ती जनता पार्टी को नरेंदर मोधी सरकार की घटी लोग पुरेता के प्रती आगहा भी किया है देश के जाने माने अंग्रेजी अखवार, देलिग्राफ की रिपोर्ट के अनुसार RSS ने अपने विभिन संगठनों से फीडबैक लेने के बाद आर्थिक सुस्ती, रोजगार ना मिलने और नौकरियां चले जाने, नोट बंदी के फेल होने और किसानों की बधाली जैसे मुद्धों पर संग को सरकार के खिलाफ महौल बनने का अंदाजा हो गया है संग का मानना है कि आम लोगों में निराशा है और भाचपा और नरेंदर मोदी सरकार का विजहरत 2019 में रुख भी सकता है रिपोर्ट में सूत्रों के हवाले से कहा गया है कि संग से जुड़े कई संगठन नरेंदर मोदी सरकार की आर्थिक नीतियों से खफा है आरेसेस के एक नेता ने देलिग्राफ को बताया कि आम लोगों को उमीद थी कि मोदी सरकार के बनने के बाद धेर सारा कालाधन वापस आएगा और नोटबंदी से भी बहुत सा कालाधन सामने आएगा लेकिन ये सब नहीं हुआ जिसकी वज़े से लोग ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं आरेसेस ने मोदी सरकार के वरिष्ट नेताउस को कहा है कि उसके कारे करताओं के अनुसार आम लोग मोदी सरकार के बारे में असुविदा जनक सवाल और बहस कर रहे हैं आपको बता दें कि आरेसेस से जुड़ी भारती मजदूर संग 17 नवंबर से दिल्ली में सरकार की आर्थिक नीतियों के खिलाफ बड़ा प्रदशन करने वाली है साल 2015 में भारती मुजदूर संग ऐसा ही प्रदशन करने वाली थी लेकिन अंत समय में उसने इसे वापस ले लिया था आरेसेस ने मोदी सरकार को चेताया है कि उसे याद रखना चाहिए कि बीजेपी साल 2004 में अटल बिहारी वाजपाई की लोग प्रियता के बावजूद लोग सभा चुनाव हार गई थी आरेसेस नेताओं ने हाल ही में मथुरा में तीन दिन तक समन्यवे कारेक्रम किया था माना जा रहा है कि इस बैठक में आरेसेस ने जमीनी रिपोर्टों का विशलेशन किया विचारकों का कहना था कि मोधी सरकार के प्रदर्शन से सिर्फ मोधी का नहीं संग के पूरे आंदोलन का भविश्य जुड़ा है विचारकों ने कहा कि सिर्फ पानी की तरह पैसा बहा कर चुनाव जीतने का भ्रम मन से बाहर निकाल देना चाहिए एक एक बार छवी खराब हुई तो जनता विकल्प ना होने के बावजूद कुर्सी से उतार देती है माईंड दन्यूज रूम की रिपोर्ट उमीद है आपको हमारा यह विडियो पसंद आया होगा इस विडियो को लाइक और शेर जरूर करें और आप सबसे जरूरी बात हमारे यूट्यूब चानल को सबस्क्राइब करना न भूलें